नमस्कार दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। आज की हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि हमको करंट कैसे लगता है दोस्तों। हमको करंट दोस्तों न्यूट्रल को पकड़ने से लगता है या फेस को पकड़ने से लगता है दोस्तों। जैसे कि आमतौर पर हमारे दोस्तों जो घर में वायर आती है दोस्तों, ये खंबा होता है दोस्तों, खंबे से हमारे जो घर में वायर आती है, हमारे घर में दोस्तों दो वायर आती है। एक होता है दोस्तों हमारा फेस, जिसको हम एल लिखते हैं, ठीक है, लाइव वायर, और दूसरा होता है दोस्तों न्यूट्रल, ठीक है। हमारे घरों में दोस्तों दो तारें आती है, न्यूट्रल और फेस। अब हमको दोस्तों न्यूट्रल को हम हाथ लगाते हैं, ज़्यादातर लोग समझते हैं कि अगर हमने न्यूट्रल पकड़ लिया तो हमको करंट नहीं लगेगा, या हम फेस को पकड़ लेंगे तो हमको करंट लग जाता है दोस्तों। और तीसरा वायर जो हमारे घरों में आता है दोस्तों, उसको करते हैं, को कहते हैं दोस्तों अर्थ, ठीक है। इसको दोस्तों हम लेते हैं ज़मीन से दोस्तों, ठीक है। इसको हम ज़मीन से अर्थ बनाते हैं और घर में हम तीन वायर लाते हैं। और ये अर्थ हो गया, घर में होना बहुत ज़रूरी है शौक से बचने के लिए, हमको करंट ना लगे, हमको झटका ना लगे, उसके लिए दोस्तों earthing भी बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों हम बात करेंगे, आपने देखा होगा जैसे दोस्तों, जैसे वायर हमारे जो खंभे पर वायर लग रहे थे तो फेस और न्यूट्रल, उसमें दोस्तों अगर चिड़िया बैठ जाती है तो चिड़िया को करंट नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता है दोस्तों, इसके बारे में आपको बताऊंगा मैं। क्योंकि दोस्तों होता क्या है, अगर हम आदमी दोस्तों, अगर ये फेस वायर आ रहा है, ये लाइव वायर आ रहा है दोस्तों, इस लाइव वायर को अगर हम पकड़ लेते हैं दोस्तों, अगर हम नीचे से इंसुलेट हैं दोस्तों, अगर हम नीचे किसी सूखी लकड़ी में हैं या किसी रबड़ पे हम खड़े हैं तो दोस्तों हमको करंट नहीं लगेगा। उसका कारण क्या है दोस्तों, क्योंकि ये जो लाइव वायर होता है दोस्तों, जो फेस होता है दोस्तों, क्योंकि जब ये हमारे शरीर में घुसता है तो हमारे शरीर में दोस्तों हम पूरा फेस हो जाते हैं, ठीक है, यानी कि हमारे शरीर में पूरा करंट पहुंच जाता है। लेकिन हमें करंट तब तक नहीं लगेगा दोस्तों जब तक इस लाइव वायर को करंट पास होने का जरिया नहीं मिलेगा। इसको जरिया मिलेगा दोस्तों अगर हमने कोई लोहे की छड़ पकड़ ली या हम गीले पाँव नीचे ज़मीन पर खड़े हैं, तो उस कंडीशन में दोस्तों इसको रास्ता यहाँ से हमको लाइव मिला, और अगर हम नीचे ज़मीन पर खड़े हैं दोस्तों तो यहाँ से इसको अर्थ मिल जाता है। क्योंकि दोस्तों फेस का जो लाइट, जो हमारी जो वोल्टेज होती है दोस्तों, जैसे अगर हमारे यहाँ से करंट अगर जा रहा है तो इसको ये निकलने का रास्ता चाहिए होता है, तब जाके ये सर्किट पूरा होता है और तभी हमको करंट लगेगा जब तक हम न्यूट्रल को नहीं पकड़ेंगे या हम ज़मीन पर खड़े नहीं होंगे। अगर ज़मीन पर खड़े हैं तो यहाँ से इसको निकलने का रास्ता मिल गया, इसलिए हमको करंट लग जाएगा। या हमने दोस्तों हम न्यूट्रल के संपर्क में आ गए तो यहाँ से इसको करंट को निकलने का रास्ता मिल जाएगा और हमको करंट लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। चिड़िया को करंट क्यों नहीं लगता दोस्तों, क्योंकि वो एक वायर पर बैठी हुई है। अगर उसकी पूंछ अगर दोस्तों अगर दूसरे न्यूट्रल कनेक्शन में अगर टच हो जाएगी तो चिड़िया चिड़िया भी मर जाएगी या उसको करंट लग जाएगा। आपने कई बार देखा भी होगा, ठीक है। उसके बाद करते हैं दोस्तों हम तीसरी बार जो होती है हमारी अर्थ की दोस्तों, ठीक है। करंट हमें कैसे लगता है आप समझ गए होंगे। और उसके बाद हम करेंगे अर्थ की बात दोस्तों। अर्थ हमारा घर में कहाँ पर काम करता है दोस्तों? जो हमारा दोस्तों ये प्लग टॉप होता है, ये हमारा जो सॉकेट होता है तो सॉकेट में हमारे दोस्तों तीन छेद होते हैं दोस्तों। सबसे ऊपर वाला छेद जो होता है दोस्तों, ये होता है दोस्तों हमारा अर्थ का, ठीक है। और ये दोस्तों न्यूट्रल और ये हो गया हमारा एल, न्यूट्रल और फेज, ठीक है। तो इसमें सबसे ऊपर जो दिया जाता है दोस्तों, जैसे माना घर में हमारी जो एक कोई भी अगर हमारी पावर की चीज़ें लगी हुई है दोस्तों, उसमें अर्थिंग की बहुत ज़रूरत होती है और उसमें अर्थिंग का कनेक्शन बना होता है। जैसे हमारे दोस्तों फ्रिज फ्रिज हो गया, गीजर हो गया, प्रेस हो गई, पानी गर्म करने वाली रॉड हो गई दोस्तों, ऐसे कई चीज़ें हैं पावर की चीज़ें जिनमें हमें अर्थिंग दी जाती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इनकी बॉडी ज़्यादातर लोहे की होती है। लोहे की बॉडी में अगर आपका दोस्तों, जैसे माना दोस्तों ये गीजर है, ये गीजर है दोस्तों, ठीक है, इसका पूरा बाहर की बॉडी लोहे की होती है, बाकी उसके बाद से दोस्तों ये लंबी पानी की लाइनों से कनेक्शन, ये पानी की लाइनों से जुड़े रहते हैं, ठीक है, क्योंकि घर के अंदर जो आपका पानी का लाइन आया दोस्तों वहीं पर तो बनानी है, क्योंकि वो लाइन आई है आपके घर के बाहर से, ठीक है। ये ऑलरेडी अर्थ का काम करती है दोस्तों। होता क्या है, अगर इसमें हमारा दोस्तों फेस आया, ठीक है, इसके अंदर हमारा एलिमेंट लगा हुआ है, फेस एलिमेंट लगा है, और यहाँ से दोस्तों न्यूट्रल, इसको न्यूट्रल हमने यहाँ से दे दिया दोस्तों, यहाँ से फेस हमारा गया और ये न्यूट्रल के रास्ते दोस्तों फेस न्यूट्रल के रास्ते फेस हमारा बाहर आ गया, ठीक है। अगर कभी किसी कंडीशन में दोस्तों अगर करंट लीकेज हो जाता है हमारा, तो हमारे बॉडी में, हमारे टैप में, जो हमारे टैप होते हैं दोस्तों बाथरूम में जो हमारे नल नलके वगैरह होते हैं, उनमें करंट आ जाता है, ठीक है। अगर उसमें हमें करंट आ जाता है तो हमको झटका लग जाएगा, हमको करंट लग जाएगा। तो उस कंडीशन में दोस्तों क्या होता है, गीजर को एक अर्थ भी दी जाती है। अर्थ मतलब अर्थ की वायर जो हमारी ज़मीन से आई हुई है दोस्तों, उस वायर को गीजर की बॉडी से जोड़ दिया जाता है, ताकि क्या होता है कि अगर इसमें करंट लीकेज रहेगा, अगर इसकी बॉडी में या इसके टैप में करंट आ रहा है दोस्तों, तो उस करंट को दोस्तों ये सोख लेता है, ये अपने अंदर ले लेता है, ठीक है, और उसे सीधे ज़मीन में पहुंचा देता है। ज़मीन एक दुनिया में ऐसी चीज़ है दोस्तों, इसमें आप कितनी भी वोल्टेज डाल दीजिए ये इसको सोख लेती है, ठीक है, तो इसलिए ज़मीन से अर्थिंग लिया जाता है। अब उस कंडीशन में आप कहेंगे दोस्तों, जैसे कि अगर हमने इसको अर्थिंग हमारी हुई है, अगर अर्थिंग ये पूरा करंट ये कैसे पी दे रहा है, अगर हमने इसको पकड़ दिया तो अगर हम यहाँ पर खड़े हैं, हमने अगर टैप पकड़ लिया तो हमको करंट क्यों नहीं लग गया दोस्तों? क्योंकि हमारा दोस्तों प्रतिरोध प्रतिरोध जो होता है करंट के प्रति हमारा बहुत ज़्यादा होता है और अर्थ का दोस्तों बहुत कम होता है, ठीक है, जिससे जहाँ कम होता है तो उधर को हमारा करंट पास हो जाता है और हम बच जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक बात मैं आपको और समझाना चाहूँगा, क्योंकि आपने देखे होंगे जैसे हम बिजली के खंभे से दो तारें अपने घर को लेते हैं, ठीक है, एक हमने न्यूट्रल ले लिया और एक हमने एल ले लिया दोस्तों। उसके बाद भी दो तारें और लगी रहती हैं, एक दो, यानी कि आपने देखा होगा खंभे से खंभे में जो चली रहती है दोस्तों चार तारें चली रहती है। अब ये चार तारें क्यों चली रहती है दोस्तों? इसमें होती है दोस्तों ये भी एल होती है, ये भी एल होती है, L one L two L three दोस्तों, और ये न्यूट्रल हो गया दोस्तों, और खंभे में एक अर्थ भी दी जाती है दोस्तों।
ठीक है। ये अर्थ केवल इसलिए दी जाती है क्योंकि जो हमारे बिजली के खंभे लगे रहते हैं, जो हमारे बिजली के खंभे होते हैं लोहे के होते हैं, अगर कभी किसी कारणवश अगर करंट कहीं से लीक हो जाता है, कोई दिक्कत हो जाती है, तो ये सीधे उसको जो अर्थ दी जाती है वो ग्राउंड किया, वो ये पोल टू पोल ये नीचे इसकी अर्थिंग की जाती है और ये पोल टू पोल ये अर्थिंग पहुंचाई जाती है, ठीक है। अर्थ तो ये काम करती है, ये अर्थ हमारे घरों में नहीं आती है, ठीक है, हमें अपने घरों के लिए अर्थिंग खुद करनी पड़ती है, ठीक। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, ये तीन वायर फेस के इसलिए होते हैं दोस्तों क्योंकि क्या होता है, जैसे माना दोस्तों कोई गांव है, ठीक है, इस गांव में दोस्तों अगर पंद्रह लोग, पंद्रह घर हैं, ठीक है, इस गांव में पंद्रह घर हैं, तो होता क्या है, लोड बराबर अगर हम एक फेस से पंद्रह के पंद्रह घर चला देंगे तो उसमें क्या होता है दोस्तों, वोल्टेज कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा घर में जो लाइट होती है वो डिम हो जाती है, करंट पूरा हम हमको दो सौ तीस, दो सौ तीस वोल्टेज नहीं मिल पाती है, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ से, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ से ऊपर वोल्टेज नहीं आ पाती है, ठीक है। तो प्रॉपर करंट के लिए हमें दो सौ तीस चाहिए होती है। तो होता क्या है दोस्तों, उस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, जैसे ये हमारा एक फेस है, ये फेस को हमने इस गांव में दे दिया, ठीक है, और दूसरा वाला फेस दोस्तों दूसरे गांव में दे दिया, और तीसरा वाला फेज दोस्तों तीसरे, यानी कि एक गांव हमारा इस फेस में निपट गया, एक गांव इस फेस में, एक गांव इस फेस में, या मान लीजिए हमारे पंद्रह मकान इसमें, पंद्रह मकान इसमें, पंद्रह मकान इसमें, और न्यूट्रल दोस्तों कॉमन होता है, न्यूट्रल सबको कॉमन दिया जाता है, ठीक है, इसलिए तीन फेज दिए जाते हैं दोस्तों। अब दोस्तों जैसे कि हमने अभी वोल्टेज, वोल्टेज और वोल्टेज और करंट की बात करी दोस्तों, तो अगली वीडियो में दोस्तों आपको मैं बताऊंगा वोल्टेज और करंट क्या होता है। अभी तो आपको मैंने दोस्तों इस वीडियो में बताया कि हमें करंट कैसे लगता है। अब मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों हमें करंट वोल्टेज से लगता है या करंट हमें जो हमें झटका लगता है वो करंट से लगता है, करंट से लगता है, वोल्टेज से लगता है, और ये दो चीज़ें अलग अलग कैसे हैं, ठीक है, वोल्टेज अलग होती है, करंट अलग होती है। इस चीज़ के बारे में अगली वीडियो में आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझाने वाला हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। कल मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।